नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr Anand Bhardwaj. आपने देख लिया आज का टॉपिक कितना ज़बरदस्त। रेमेडी करेंगे हम, घर की बहुत सारी रेमेडी कर डालेंगे सिर्फ copper wire से, कॉपर की चीज़ों से, कॉपर के बर्तन से, कॉपर के शोपीस से। कैसे? बड़ा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट जिसकी बहुत ज़्यादा डिमांड होती है और इस पर काफ़ी रिसर्च करने के बाद जो मैंने सोचा है कि आपको मैं आज इस बात से रूबरू कराऊंगा कि अकेला कॉपर कितने सारे काम करता है, बहुत सारी रेमेडी कॉपर से। जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए बना रहा हूं और चलते रहिए आखिर तक। करेंगे आपसे शेयर वास्तु की वो बातें जो लोगों को पता नहीं है।
अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त सेलिब्रिटी Vastu Consultant, वास्तुशास्त्र के एनसाइक्लोपीडिया Dr Anand Bhardwaj.
नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका मेरे इस वास्तु के चैनल पर, जिसमें हम आपसे बात करते हैं उन सब टॉपिक के बारे में जिनको आप ढूंढते रहते हैं टॉर्च लेकर पूरे इंटरनेट पर, कहीं नहीं मिलती। छोटे छोटे उपाय कैसे काम कर जाते हैं इसके बारे में कभी आपने सोचा भी नहीं। आइए मैं आपको बताता हूं वास्तु की रेमेडी जो सिंपल होती हैं। एक बात मान के चले ना, वास्तु की जितनी रेमेडीज होती हैं उन पर खर्चे नहीं हुआ करते, बहुत सिंपल होती हैं। रेमेडीज के नाम पर दस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख, दस लाख, बीस लाख, कितना भी पैसा कोई आपको आपसे मांगता है कि मुझे रेमेडी करनी है, मुझे लगाना है, लटकाना है, चिपकाना है, पूजा करनी है, विचार आपका, डिसीजन आपका, पर मैं आपको बताता हूं सिंपल रेमेडीज। आइए, बहुत बार क्या होता है कि हम जो है, हमें लगता है कि हमारे घर में बहुत सारे वास्तु दोष हैं, तो अकेला कॉपर कैसे काम कर जाता है। ये देखिए, हमारे पास है एक कॉपर की वायर। कॉपर की वायर नॉर्मली आपने देखा इस टाइप से होती है, ये देख रहे हैं आप कॉपर की वायर, ये बहुत काम आती है। तो जो कॉपर की वायर है उसको हम कैसे यूज़ करेंगे, कहाँ कहाँ करेंगे। सबसे पहले तो आप देखिए कि जैसे कोई भी भवन हो सकता है कि साउथ फेसिंग हो या वेस्ट फेसिंग हो, दरवाज़ा साउथ में होता है बहुत बार, कई बार मेन गेट साउथ में होता है, बहुत बार वेस्ट में बहुत बहुत ज़्यादा ऐसी संभावना होती है कि गेट बन सकता है। विंडोज़ होती हैं बहुत बार बालकनी निकली होती हैं, जितनी भी चीज़ें साउथ में वेस्ट में निकली होती हैं, हमें क्या करना होता है कि साउथ और वेस्ट से जो हार्ड वाइब्रेशन आते हैं, नेगेटिव नहीं, हार्ड वाइब्रेशन जो आते हैं उनको हमें कंट्रोल करना है, और वो वाइब्रेशंस ज़मीन में भी ट्रैवल करते हैं, ऊपर भी ट्रैवल करते हैं। अब जो ज़मीन को कट करने का आसान तरीका हम copper wire से ठीक कर लेते हैं। क्यों?
Copper जो है ना, एक तरह से आपको बताएं शुद्ध धातु होती है और ये जो है इसकी कंडक्टिविटी बहुत ज़्यादा होती है। तो ये जो चीज़ें होती हैं, जो कॉपर की चीज़ होती है, कोई भी वायर होती है, कोई भी चीज़, उसकी जो है कंडक्शन बहुत ज़्यादा है। अब ये देखिए, अगर हमारे पास ये ऐसे अगर कोई घर बना हुआ है, जो कि आप देख रहे हैं ये वाला घर जो है ना, ये साउथ फेसिंग है, ये घर पूरा का पूरा साउथ फेसिंग है और इस साउथ फेसिंग हाउस को हमें जो इसमें हमने कॉपर वायर डालनी है और इसको हमें ठीक करना है। ये देखिए कॉपर वायर हमने इसकी वॉल के साथ साथ डाल दी। यहाँ डाल सकते हैं इसको और आगे ले जा सकते हैं। इसके अलावा इसको बाहर भी यूज़ कर सकते हैं अगर हमें कट करना है। और अगर हमारे पास साउथ वेस्ट कटा हुआ है, जैसे कि आप देख रहे हैं कि इसमें ये कोना कटा हुआ है साउथ वेस्ट का, तो जैसे ही कॉपर वायर हमने दिखाई आपको, इस कॉपर वायर को आप ये सीधा भी ले सकते हैं। लेने के बाद में इसकी बाउंड्री को हम स्ट्रेट भी कर सकते हैं, सीधा भी कर सकते हैं अगर हम चाहें तो। देखिए ये पूरा का पूरा हमने इस लाइन को सीधा कर दिया। एक तरीका है बहुत अच्छा। इसके अलावा अब आगे चलते हैं। ये देखिए ये भी साउथ फेसिंग है, इसमें भी जो है जो आप देख रहे हैं इधर की रो पूरी नॉर्थ फेसिंग और वो पूरी की पूरी row south face. South face में क्या होता है कि हाइट वाइब्रेशन आते हैं। अब इनको ठीक करने के लिए आसान तरीका आपको बताते हैं कि ये देखिए इसको ले आए हम कॉपर वायर को ला करके हमने जो है इसके साथ साथ, ये कॉपर की वायर भी हो सकती है, कॉपर की पत्ती भी हो सकती है, पतली सी पत्ती भी काम करती है, वायर भी काम करती है, मोटी वायर। बस ध्यान करना है बाल के बराबर मोटी, जो हमारा हेयर थिन है इतनी मोटी तार भी काम कर जाएगी, चौड़ी पत्ती भी काम कर जाएगी। एक बहुत मोटी जो पत्ती है वो और जो बहुत पतली है, दोनों का काम बिल्कुल सेम होता है। एक पत्ती पाँच रुपए की, एक पत्ती पचास रुपए की। इवन बहुत बार तो हम कहते हैं ये जो आपके घर में मकान बनाने के बाद तांबे की तारें जो तारें बजाती हैं बिजली की, उसमें से तार खींच लो, वो भी काम कर जाती है ब्लॉक करने के लिए। ये जो है इस इसको हम ऊपर भी डाल सकते हैं आराम से। जैसे हमारे पास कोई बालकनी कोई जगह बनी हुई है, कहीं पर भी डाल सकते हैं जहां पर हमें डालना हो, कोई समस्या इसमें नहीं होती। अब इसके बाद अब अगर आपकी बालकनी बनी हुई है कहीं साउथ में या वेस्ट में, वो भी नेगेटिव मानी जाती है वास्तु के अनुसार। अगर बालकनी नॉर्थ या ईस्ट में हो तो बहुत अच्छी होती है। अब देखिए यहाँ पर आपकी बालकनी आप देख रहे हैं साउथ और वेस्ट में बनी हुई है। अब ये देखिए कि आपकी जो बालकनी है उसको मैं हाईलाइट करता हूं कि ये बालकनी की रेमेडी कैसे करनी चाहिए हमें। ये देखिए आप देखें ना, ये कॉपर वायर या कॉपर की पत्ती, देखिए मैं फिर दिखाता हूँ, ये कॉपर की वायर या कॉपर की पत्ती कुछ भी है, ये बालकनी के लास्ट एंड पर मैंने डाल दी।
इसी तरह से एक जो है कॉपर वायर मेरे पास और है, इस कॉपर वायर को मैंने अब देखना ये भी ये अंदर की तरफ डाल दी, एक बाहर डाल दी, एक अंदर डाल दी, और एक जगह और भी है मेरे पास। आप ये देख रहे हैं यहाँ से भी हम यहाँ भी डाल सकते हैं। अगर हम तीनों जगह डालते हैं कॉपर वायर तो इसमें एब्सोल्युटली कोई समस्या नहीं, थोड़ी सीधी करके डाल देंगे हम, तो ये सब के सब जितनी भी रेमेडीज़ हैं वास्तु की बहुत अच्छा काम कर जाती हैं। इसका मतलब मैंने क्या किया, मैंने एक कॉपर वायर यहाँ डाली और इसके बाद ये तो इसने कट कर दिया हमारे घर को, इसके बाद एक कॉपर वायर मैंने इसके साथ साथ यहाँ पर डाल दी और, और तीसरी कॉपर वायर मैंने डाल दी इसके बाहर। तो क्या हो रहा है कि इससे जितना भी हमारा ये जितना भी हमारा साउथ है पूरा का पूरा यहाँ से कट ऑफ हो जाता है, सारी वाइब्रेशन को कम कर देता है, ख़त्म कर देता है। इवन अगर आप चाहें तो ऊपर भी डाल सकते हैं कॉपर वायर, कोई समस्या नहीं है, ऊपर डालते हैं डबल काम कर जाती है कॉपर वायर। इसके बाद हम चलते हैं आगे। अब आगे देखिए, बहुत बार क्या होता है कि हम बेड पे सोते हैं, हमें कई बार नींद में प्रॉब्लम आती है तब, या कई बार बच्चे सोते हुए डरते हैं, और कई बार मेरे पास ऐसे लोग शेयर भी करते हैं कि सर कुछ दिन से ऐसा लगने लगता है बच्चों को कि कमरे में कोई घूम रहा है, कभी आवाज़ें आती है, सोते सोते डरता डर, डर जाते हैं और उनके ऊपर एकदम से पसीना आ जाता है बच्चों को। अगर ऐसे डरने की संभावना आपके पास आ रही है या आपको लगता है कि नींद में बाधा आ रही है, तो आप अपने बेड के पास भी, जहाँ पर आप सोते हैं, अपने बेड के पास भी कोई ना कोई अपना जो है ऐसा सामान रख सकते हैं जो कि कॉपर का बना हुआ हो। और आपने सुना है कि आयुर्वेद के अंदर जो है अपने सराहने के पास में एक एक लोटा भर के, तांबे का लोटा भर के रखो पानी का, सुबह उठ के पीते हैं तो आयुर्वेद के हिसाब से आपके स्टमक के लिए, पेट के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। इसके अलावा शो पीस भी रख सकते हैं आप। आप देख रहे हैं एक शो पीस है, ऐसा कोई शो पीस जो है तांबे का बना हुआ, तांबे की धातु का बना हुआ, उसको अपने आस आसपास रख सकते हैं, बेड के आसपास कहीं भी राइट रखें या लेफ्ट रखें, इससे कोई अंतर नहीं पड़ता। आप देखिए यहाँ भी रख सकते हैं इसको हम। तो ये जो शो पीस है हमारा, ये भी काम करता है। और अगर वॉल पे हैंग करना चाहें तो उसको वॉल पर भी हैंग कर सकते हैं। लेकिन एक बात ध्यान कर लेना आप लोग कि बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा मेटल अपने बेडरूम में, अपने कहीं पर भी बैठने की जगह, सोने की जगह बहुत ज़्यादा मेटल यूज़ नहीं करना चाहिए। मेटल जो है इसका कंडक्शन बहुत ज़्यादा होता है, उतना रखो जितना चाहिए, ठीक है। अब इसके बाद आगे चलते हैं हम और आपसे शेयर करते हैं नेक्स्ट उसमें। देखिए बच्चों की पढ़ाई के लिए आजकल टॉवर ऑफ एजुकेशन मिलती है, ये भी एक तरह से शो पीस जैसा होता है और बच्चों की जो टेबल है उसके ऊपर रखने के काम आता है। जब भी आप रख ही रहें तो बजाय किसी और चीज़ के अगर ये भी कॉपर का रखते हैं आप, कॉपर की धातु का, तो ज़्यादा अच्छा रहता है। देखिए बच्चों की टेबल, ये बच्चों की टेबल के ऊपर जो है, जहाँ भी आपने टेबल बच्चों की होती है वहाँ पर इसको प्लेस करते हैं, बहुत अच्छा रहता है। ये देखिए यहाँ पर रख सकते हैं आराम से, जहाँ पे स्टडी करते हैं वहाँ पे रख सकते हैं। और दूसरी बात, इतना बहुत ज़्यादा बड़ा इसका होना ज़रूरी नहीं है, ऐसा नहीं है कि ये बहुत ज़्यादा बड़ा होगा तभी काम करेगा, ये छोटा सा पीस भी काम कर जाता है ईजिली। ये देखिए इतना बड़ा साइज भी काम करेगा, छोटा सा टेबल के ऊपर कहीं रखें। और बहुत कॉमन है ये, इसको पैगोड़ा भी बोलते हैं, चाइनीज़ आइटम है ये, फेंगशुई का आइटम है, रख सकते हैं इसको आप। और बहुत बार क्या है कि आपको याद होगा जब छोटे बच्चे हुआ करते थे, डरते थे रात को सोते हुए, तो उनके गले में जो है धागे में बांधकर तांबे का सिक्का डाला करते थे छेद वाला, जिसमें होल होता था, उससे बच्चे डरते नहीं थे। कई बार जो है अपने सराहने, अपने बेड के ऊपर सराहने के नीचे भी तांबे की कोई चीज़ रख के सोया करते थे, लोहे का सामान रख के सोया करते थे, तो वो बचाता है हमें इन सब समस्याओं से जो हमें परेशान करती हैं। तो ये सब चीज़ें कुछ ऐसी छोटी-छोटी रेमेडी है जो कि आपको बहुत काम आएगी। अब ये कैसे काम करती है, होता क्या है कि आजकल हम लोग जो है हमारे आसपास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस बहुत ज़्यादा होते हैं, तो जो कॉपर की चीज़ें होती हैं ये अपने अंदर उसको एब्जॉर्ब कर लेती हैं, सोख लेती हैं। दूसरा ध्यान करें, कोई भी शोपीस या कोई भी बर्तन, कोई भी चीज़ आप तांबे की यूज़ करते हैं, उसको ध्यान करना है कि समय समय पर साफ करते रहना है, उसके ऊपर मिट्टी जमना, खराब होना, सड़ जाना ठीक नहीं होता। अगर आप तांबे का बर्तन यूज़ करते हैं पानी पीने के लिए, ध्यान करना उसमें आपने खट्टे चीज़ें यूज़ नहीं करनी, जैसे कि नींबू का पानी होता है, दही होता है, ऐसा खाद्य पदार्थ कोई भी जिसमें खट्टापन है बिल्कुल यूज़ नहीं करना, अदरवाइज़ वो ख़राब हो जाएगा, इसको भी ख़राब कर देगा, अपने आप भी ख़राब हो जाता है। इसके साथ साथ अगर ऐसा कोई शो पीस कभी बाई चांस टूट जाता है, ख़राब हो जाता है, तो उसको आप चेंज भी करते रहिए, ज़्यादा अच्छा रहता है। परिवर्तन हमारे जीवन का नियम है, समय के साथ चलते रहिए। और ये छोटी-छोटी रेमेडी, छोटे-छोटे उपाय जो हमारे बनाए हुए नहीं है, आदिकाल से चले आ रहे हैं। तांबे का जो बर्तन होता है और तांबे की जो रेमेडी होती है ये बहुत पुराने से समय, समय से चली आ रही हैं और आज हम इन सब रेमेडी को वास्तु में यूज़ करते हैं अपने भले के लिए। वास्तुशास्त्र अपना भला तो करता है, किसी का नुकसान नहीं करता, ये सबसे अच्छी बात है वास्तुशास्त्र की। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। यही है मैसेज वास्तुशास्त्र का। अगले वीडियो में फिर से आपसे मुलाकात करूंगा, एक नया टॉपिक लेकर आऊंगा। अब मुझे पता है कि आपको मेरा हर वीडियो बहुत अच्छा लगता है, इसको शेयर करना और लाइक करना मत भूलना, और सब्सक्राइब तो चैनल को कर ही लेना, बहुत काम आएंगे मेरे वीडियोस आपके जीवन भर। अगले वीडियो में फिर से आपसे मुलाकात करूंगा नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दें आप मुझे विदा। नमस्कार, धन्यवाद और बहुत बहुत ध्यान रखें अपना और अपने परिवार का।